Yes. So, hello learners, welcome to iasmarathon. देखो, अ, 2021 में मैंने एक लेसन, एक Course series स्टार्ट की थी about the ethics and, uh, ethics, integrity and aptitude, GS 4 का जो आपका सिलेबस है उसके बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे यूपीएस, यूपीएससी में। देखो, बहुत से स्टेट पीसीएस में भी इसको इंक्लूड कर लिया गया है, एज इट इज यूपीएससी से कॉपी पेस्ट करके उन्होंने अपना सिलेबस में इनको इंक्लूड कर लिया। अब हमारे लिए इसको पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। मेरा यहाँ मोटिव क्या है वो मैं आपको पहले बता दूं। फर्स्ट लेसन में सबसे पहले तो वो जाकर देखो, उसके बाद इस, आप इस वाले लेसन को देखना, है ना। अब उस लेसन में हमने सिलेबस के बारे में डिस्कस कर लिया था, तो जिसको भी आइडिया लेना है अबाउट द सिलेबस एंड कैसे इसको कवर किया जाएगा, तो फर्स्ट लेसन में, इस वाले लेसन में बताऊंगा हम हाउ वी प्रोसीड, ओके, आगे कैसे बढ़ेंगे हम। देखो, सिर्फ 2 मिनट लूंगा आपके, उसके बाद चैप्टर स्टार्ट करते हैं। हम्म, देखो बहुत इंपॉर्टेंट, सुन लो अच्छे से। सबसे पहली बात हम करते हैं कि हमारा जो सिलेबस है ना बहुत वाइड है भाई, बहुत वाइड है, से बता रहा हूँ। फिलोसफी का पार्ट ETHICS है ना, as you all know, but ethics अपने आप में इतना बड़ा दारी, दा, दायरा, दायरा है इसका, इसको कब पढ़ते ही जाइए पढ़ते ही जाइए कभी खत्म होगा नहीं। लेकिन हमको पढ़ना है सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्स पर्सपेक्टिव से। सो, इसके लिए देखो बहुत कॉम्प्रिहेंसिव, वेल रिसर्च्ड, सालों की मेहनत वाले यहाँ पर मेरे पास नोट्स हैं, है ना, एंड जो कि मैं आपको टाइम टू टाइम प्रोवाइड कर दूंगा, right. What, what I need is थोड़ा सा टाइम, एंड विद टाइम हम इसको पूरा कंसोलिडेट करते हुए चलेंगे, ठीक है। ETHICS के लिए आई गारंटी यू कहीं से भी कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं है। ईच एंड एवरीथिंग, नोट से लेकर के जितनी भी रिफर्ड बुक्स है, है ना, उनके अलावा फाउंडेशनल बुक्स, उनके अलावा notes, well research notes, quotations, उसके अलावा बेस्ट आंसर राइटिंग, किस तरीके से आप अपने आंसर को, अ, प्रेजेंटेबल बना सकें, वो सब हम इसके अंदर आके आने वाले टाइम में डिस्कस करेंगे। तो अभी मैं ये चाह रहा हूं कि अभी आप इसको स्टार्ट करते हैं, right. We have to learn from the basics. तो यहां पर आप बेसिक्स से आपसे काम कराना स्टार्ट करूंगा, उसके बाद हम we will proceed further to the advanced level. Okay, so start करते हैं। देखो अभी फर्स्ट लेसन में हमने काफी कुछ देख लिया था, right. We had learn about the what ethics is and what ethics is not, right. Ethics क्या है और क्या नहीं है, देखो ठीक है। तो मल्टी, अ, मल्टीलिंगुअल मैं आपको पढ़ाऊंगा मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों में, ताकि आपको इजी रहेगा समझने में, ठीक है। तो, अ, यस, हम स्टार्ट करते हैं आज का मेन, मेन टॉपिक। तो अभी अगर आप सब समझ गए होंगे मेरा आगे का प्लान क्या होने वाला है, तो give it a thumbs up, okay right. So देखो यहाँ पर एक बहुत ही बुनियादी डिबेट है काफी सालों से, अभी से नहीं, ETHICS एंड रिलीजन को लेकर के, तो कोई कनेक्शन तो नहीं है <laughs> ओवरऑल। देखो बहुत से लोग कहेंगे अभी, आ, आपसे कि, आ, yes there is a ethics religion के बिना पॉसिबल नहीं है, बट रिलीजन ETHICS के बिना पॉसिबल है। क्या ऐसा, क्या ऐसा हो सकता है क्या? आप देखो अपने आप में सोचो, बोथ आर।
having their own tendencies to be like survival. Okay, they have been survived since long and ये कभी कंटिन्यूअसली ग्रो करते आ रहे हैं अपने टाइम से। यस, सेपरेटली आप इनको इंटरचेंजेबली देख सकते हैं, है ना, एक साथ भी देख सकते हैं, बट इनका कोई नेसेसरी कनेक्शन नहीं है कि अगर एक का एग्जिस्टेंस नहीं होगा तो दूसरा बिल्कुल ही नहीं हो सकता। अब या जहाँ तक बात रही रिलीजन और गॉड का भी नहीं होता है, without God there there will be any kind of religion, right? So it just depend कि कौन से, बेसिकली रिलीजन की क्या वैल्यूज हैं और आप उसको किस तरीके से देखते हैं। सो गॉड और रिलीजन का जो मैटर है वो काफी सालों से, सदियों से डिबेट चली आ रही है, question, questionable, same as ethics also, ठीक है। तो गॉड की और जब रिलीजन की बात करते हैं, ये बिलीफ है होता है किसी का, फेथ होता है, है ना, किसी पर्टिकुलर चीज में, और वो, वो उसको क्या बनाता है, मोरल, मॉरल बनाएगा। आप किसी भी, अ, ऐसे पर्सन को मिलिए जो कि बहुत ज्यादा रिलीजियस है, देयर इज ह्यूज चांसेस कि वो मॉरल हो सकता है। एंड इन पर्सनल लाइफ, है ना, तो there, there are also some chances कि वो इमोरल भी हो सकता है, यानी कि कुछ एक्ट्स ऐसे हो सकते हैं जो इमोरल भी है। हमने बात करी थी ऊपर मोरालिटी एंड ETHICS के बारे में, है ना। तो अगर हम इस नजरिए से देखें तो जो ETHICS है ना, ETHICS नैतिकता जो है वो एक नेचुरल फिनोमिना है गाइस, है ना। अब, अब, अब इसके बारे में हम बारे में पढ़ते हैं कि एथिकल जो ETHICS है based on the theory of evolution. अभी हम बात करेंगे मार्क्स की, नाइट्स की, इन सब के बारे में। With time you will understand कि हाँ बेसिक चीजें यहाँ से आपको अंडरस्टैंडिंग, अंडरस्टैंडिंग के लिए मदद करेगी, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि जो ETHICS है ये एक नेचुरल फिनोमिना है। जैसे ही सोसाइटी बढ़ी गई, इंटेलिजेंस बढ़ा, हमारा जो कॉग्निटिव रेवोल्यूशन आया था उसके बारे में, है ना, तो, अ, उसके बारे में अगर आपने नहीं पढ़ा तो आई सजेस्ट यू कि सेपियंस में से पढ़ लेना, युवल नोआ हरारी की है, अ, एक चैप्टर पढ़ लेना बस उसका, अ, जो कॉग्निटिव रेवोल्यूशन है, तो उसमें आपको थोड़ा मदद मिलेगी और मजा भी आएगा पढ़ के, ठीक है। यस, तो जैसे ही सोशल इंटेलिजेंस मैमल्स का कैपेसिटी बढ़ा, बढ़ा, उनका दिमाग और उनका होमो सेपियंस का साइज बढ़ना स्टार्ट हुआ, हमने चीजें बनाना स्टार्ट कर दी। यस, रिलीजन बनाया, ETHICS बनाया। अब इसी तरीके से अगर हम देखें तो चलो जैसे आप देखो यहाँ पर कि 1200 बीसी की बात करते हैं, 800 बीसी की बात करते हैं, चार वेदास की, जहाँ पर हिंदू एथिकल कोड्स हैं, मंत्रा, उपनिषद है, ब्राह्मणास हैं, है ना। उस टाइम पे काफी समझा दिया गया था कॉस्मिक ऑर्डर एंड जो रिलीजियस प्रैक्टिस होती है, साम, यजुर एंड ऋग और अथर्ववेदा के बारे में, ठीक है। उसके बाद उपनिषद का टाइम आता है, उसमें कितना कुछ मिलता है अपन को। उपनिषद, आई, आई सजेस्ट यू, अगर कुछ, अगर आपको कभी ऐसा कुछ पढ़ने को मिले तो उपनिषद चूज करना। Upanishad is a very very, जहाँ पर आप अपने, अ, हाईएस्ट एथिकल पर्पस की बात कर सकते हो, self knowledge, self acknowledge, ultimate reality क्या है, इन सब के बारे में उपनिषद में देखने को मिलता है, ठीक है। तो वो 800 बीसी से 600 बीसी के टाइम का, टाइम की हम बात करते हैं। हम्म, उसके बाद जैसे महावीर आए, गौतम बुद्ध आए, है ना, ये सब सिक्स सेंचुरी और थर्ड सेंचुरी के बीच की बात है। फिर उसके बाद रामा-, रामायण का पीरियड मानते हैं लोग, yes they are the mythological, but जब हम हिंदू, अ, पर्सपेक्टिव से बात करते हैं उसकी मैं बात कर रहा हूँ हिंदू एथिकल कोड की। उसके बाद महाभारत, भगवत गीता, सोफिज्म की जब हम बात करें in the west, Athens most specifically Greece, right, उस वाले रीजन की सोक्रेटिस आए थे, प्लेटो, एरिस्टोटल, कौटिल्य के अर्थशास्त्र, स्टोइक्स, है ना।
ये भी स्टोइक्स कौन होते हैं जो स्ट्रिक्ट एसिटिज्म में बिलीव रखते हैं और सेवर ऑस्टेरिटी, अ, में बिलीव रखते हैं, राइट। ये रोमन टाइम्स की बात है। एपिक्यूरियंस की जब हम बात करते हैं, उसके बाद देखो ये सब मैं पढ़ा दूँगा आपको, अ, इन डिटेल, पॉलिटिकल साइंस में भी आते हैं, लेकिन फिलोसॉफिकल पर्सपेक्टिव से हम यहाँ पर पढ़ने की कोशिश करेंगे। आंसर्स में किस तरीके से हमारा आंसर मोर प्रेजेंटेबल लग सके, अप्रोचेबल लगे, है ना, कि भाई बहुत आई की अच्छी चीजें, चीजें अगर आप डाल देंगे हो गया काम, ठीक है, राइट। सो सेंट अगस्टीन के बारे में बात करेंगे, क्रिश्चियन बहुत बड़े थियोलॉजियन है। तो मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे इवोल्यूशन की किस पर्सपेक्टिव से और आज तक ये चलता हुआ आ रहा है ETHICS का। तो Thomas Aquinas very very great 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 Catholic philosopher उस टाइम की, सुमन थियोलॉजी का, राइट, सुना आपने। डिस्कार्टेस, होब्स, गुरु नानक, उसके अलावा जो सेंटिमेंटलिज्म एक करके स्कूल था उसके बारे में बात करेंगे। इंट्यूटिव स्कूल्स, यूटिलिटेरियन, यूटिलिटेरियंस कौन हो सकता है, यस, बेंथम, जॉन स्टुअर्ट मिल, ये सब। फिर आ, बात करेंगे जी ई मूरे की, डेविड रॉल्स की, स्टीवेंसन और John Rawls. John Rawls the greatest of the greatest of the greatest philosopher of twenty century, right, he is the great. बात करते हैं उसके बाद जैसे हम, हम बात करते हैं कास की, नाइच की, डिटेल में पढ़ेंगे आगे जाके, ठीक है। तो इन्होंने बेसिकली रिलीजन का क्रिटिक करा, इन्होंने क्रिटिक थे ये, है ना। रिलीजियस, रिलीजन कैसा समझते थे ये कि सोशल कन्फॉर्मिटी का बेसिक, देखो इस, इसका मतलब क्या होता है कि देखो इंसानों ने ना अपने स्टेटस को मेंटेन करने के लिए, राइट, सोशल और इकोनॉमिक एग्जिस्टिंग पोजीशंस को कंफाइन करने के लिए धर्म का नाम दे दिया, धर्म बना दिया भाई, है ना। तो धर्म को तो अफीम बोलते थे मार्क्स, या अफीम बोलते थे उनको तो। अब किस तरह, जैसे इंडियन पर्सपेक्टिव से समझाता हूँ आपको, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखो जैसे यहाँ पे हम चार वर्णास की बात करते हैं, और जो ब्रह्म, जो ब्राह्मण थ्योरी है ना इंडिया में, हिंदू रिलीजन में, अबाउट कि ब्राह्मण्स के सर से जो ब्राह्मण्स बने, है ना, और भुजाओं से उनकी हैंड से कौन बने, क्षत्रिय बने, और फ्यू फुट फीट से कौन बने, द शूद्रास, इस तरीके से। तो मार्क्स का ये कहना था कि इस तरीके की जो थ्योरीज होती हैं रिलीजियस थ्योरीज, ये क्या करती हैं, जो सालों प्र-, सालों पुरानी प्रथाएँ हैं, एज अ स्टेटस को चलता आ रहा है, डोमिनेंस है ब्राह्मण्स का इन, इन, इन कॉन्टेक्स्ट, तो उसको बरकरार रखेगी। लोग क्वेश्चन ही नहीं करेंगे, कह देंगे कि ब्रह्मा जी के रियल सन्स कौन से, राइट, कौन बता चेंज कर लेगा। एंड इतना बड़ा अलमाइटी ने बात बोल दी, आपकी डिवाइनिटी की यहाँ पे बात आ गई, डिवाइन पावर्स, गॉड, गॉड ने कह दिया कि ये भी हमारे बच्चे हैं और आपको इनकी सेवा करनी है। आप बताओ कौन इसके बाद, अ, क्वेश्चन करेगा उनको? क्या उस टाइम पे इतनी नॉलेज अवेयरनेस थी, इतना रैशनल, अ, थिंकिंग हुआ करता था? नहीं, no no, absolutely not. So इस तरीके की चीजों को यहाँ पर हम देखते हुए चलते हैं। इकोनॉमिक पोजीशन और सोशल इससे काफी ज्यादा हैम्पर भी हुआ है ना। So there is another, uh, face of religion also, जिसमें हम बात करते हैं कि जो रिलीजन है वो वर्क करता है profoundly liberating force. It's not at all, मैं रिलीजन को बुरा नहीं बोलता हूँ, यहाँ पर बात करते हैं उसके दोनों एस्पेक्ट्स हैं, ठीक है। तो लिबरेटिंग फोर्स का भी काम कर सकती है इंडिविजुअल्स की लाइफ में, राइट, और सोशल चेंजेस तो ये डेफिनेटली लेकर के आते ही हैं, ठीक है।
Okay, so, uh, when we say ethics and law, तो सबसे पहले आपके दिमाग में क्या आती है बात? हाँ देखो, ETHICS एंड लॉ में ना काफी बड़ा डिफरेंस है। हालाँकि हम इसको रिलेटेड इंटर, ये इंटर रिलेटेड भी है, एट द सेम टाइम ये इंडिपेंडेंट भी है। हमेशा याद रखना। देखो यहाँ पर जब भी हम बात करेंगे ETHICS, ETHICS किसकी ब्रांच है? एक फिलोसफी की ब्रांच है। क्या बोलता है वो कि भाई ये आपको करना चाहिए, what should do, what should I do and what should not to do, right? We ought to do, what we ought not to do. हमने पहले वाले लेसन में बात की थी इसके बारे में, है ना? सो, हम किस तरीके से डिसीजंस लेते हैं उसका रिफ्लेक्शन होता है। क्या जो हमारी क्या वैल्यूज रही, हमारे क्या प्रिंसिपल्स हैं, हमें क्या करना चाहिए, क्या पर्पस है हमारा, क्या सेल्फ इंटरेस्ट है, कन्वेंशन चलते आ रहे हैं, वो हमको बताता है और उसका वो रिफ्लेक्ट होता है हमारे डिसीजंस में। हम्म, लेकिन लॉ डिफरेंट है। लॉ, लॉ देखो मोरालिटी अलग है। मोरालिटी, मोरालिटी, अ, अगर हम देखें, आप कुछ सोचिए, देखिए लॉ ना मो-, हमेशा ही एथिकल नहीं हो सकता। I mean for some people it, it, it has to be ethical, but दूसरे लोगों के लिए नहीं है भाई एथिकल, है ना। किसी को फांसी की सजा दी, बहुत बड़ी डिबेट है ये, क्वेश्चन भी आया हुआ है कि भाई बताए फांसी की सजा अगर किसी को दे दी जा रही तो क्या वो एथिकल है क्या? अब चलो सुनो, आपको बैकग्राउंड नहीं बताता हूं मैं, सीधा डिसीजन पे आते हैं। समझो, अब अगर कोई आपसे कहे आज आकर कि क्या किसी को मौत की सजा दे देनी चाहिए, सिर्फ हाँ या ना बोलना है आपको। तो ये डिपेंड, देखो फिर वही हम बात आ जाती है वैल्यूज, प्रिंसिपल, पर्पस। तो एथिकल इन जनरल मौत की सजा देना एथिकली रॉन्ग हुआ, किसी की लाइफ को खत्म कर देने का आपको क्या हक भाई। लेकिन फिर हम जाते हैं, आ, इनटू द लॉ, लॉ में ये लीगल है। India is one of the few countries जहां पर मौत की सजा दी जाती है, है ना। अब ETHICS क्या करते हैं, एक आपको प्राइवेट स्पेस बना कर दे देगा जहां पर आप एथिकल बिलीव, मोरालिटी के साथ जी सकते हैं। लेकिन नहीं, लॉ ऐसा नहीं करता। लॉ पता है क्या करता है, वो एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट कर देगा आपके आसपास, ऐसा बेसिक एनफोर्सेबल स्टैंडर्ड ले आएगा आपके बिहेवियर में, जो कि एक कम्युनिटी के वेलफेयर में, डेवलपमेंट में नेसेसरी है भाई। कि अब किस तरीके से अगर मैं आपको बताऊंगा कि लॉ का सक्-, लॉ क्यों आया, क्यों आया, जरूरत क्यों महसूस होती है, तो वो इसलिए हुई सर एंड मैम कि अनार्की ना फैल जाए लोगों में, ऑर्डरली मैनर में कम्युनिटी डेवलप करें, है ना, लोग फुलफिल करें, आगे बढ़े इकोनॉमिकली, फाइनेंशियली, सोशली, इमोशनली, ये सब चीजें। तो लॉ को लाने का ही ये जरिया है, ठीक है। तो लॉ को लाने का ethics can be a source and ethics can not be, can not be the source, okay. अब इसकी वजह से क्या होता है, देखो लॉ को हम क्या मानते हैं, लॉ नैरो है ETHICS और मोरालिटी से, ethics and morality is wider implications, तो law can be under it and ये बेसिकली इसको फॉलो कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता। तो कुछ मैटर्स में जो होता है वो एग्नोस्टिक हो जाता है, लेकिन ETHICS और मोरालिटी तो बहुत ज्यादा जो है उनको तो बहुत सारी चीजें बतानी होती है वो, इसलिए। अब जैसे देखो मान लो कि कोई मैटर है, है ना, तो उसमें अगर ETHICS का कुछ बोलना है या ETHICS का हम कोई प्रिंसिपल या वैल्यूज के अंदर पाते हैं, जरूरी तो नहीं वहां पे लॉ हो, ठीक है। आप खुद ही सोचो ना, क्या आपकी लाइफ में क्या ये पॉसिबल भी है क्या कि दुनिया की हर एक चीज जो हर एक इंसान करता है या सोचता है या फील करता है, कम्युनिटी में, रिलेशनशिप्स में, क्या वहां हर चीज में लॉ बना सकते हैं क्या अपन? नहीं बना सकते। It is not humanly possible, ठीक है। तो ETHICS एंड मोरालिटी बहुत बड़ी चीज है भाई, बहुत बड़ी चीज है। हालांकि हमारे जो आइडियाज होते हैं, क्या ग-, क्या गलत है क्या सही है, है ना, ये हमारे जजमेंट्स, अ, से डिसाइड होता है, है ना, क्या टेम्पटेशंस हम लॉ के लिए रखते हैं, ETHICS के लिए रखते हैं, राइट। सो जैसे कि मान लीजिए आप जब तक आप लॉ को ना बिल्कुल और फुलफिल कर रहे हो, ठीक है, तो आप क्या अपने आप को क्या कहोगे, एथिकल हूं भाई मैं, मैं सारे लॉ को, सारे लीगल ऑब्लिगेशन में ये भी मानता हूं वो भी मानता हूं, है ना, तो मैं एथिकल हूं, है ना। लेकिन ऐसा नहीं होता है। तो ये एक्चुअली देखो, ये दो तरीके से यहाँ पर हम गलत मानते हैं इस वाले स्टेटमेंट को। आप, आ, लीगल ऑब्लिगेशन को फुलफिल करते हुए भी अनएथिकल हो सकते हो, जो कि होता ही है बहुत सी बार इन जनरल ये देखा जाता है। तो फर्स्ट इसका ये हो सकता है, देखो मान लो लॉ क्यों है, लॉ बेसिक स्टैंडर्ड्स जो आपके बिहेवियर के हैं उनको, आ, उनको बेसिकली ऑर्डरली वे में प्रेजेंट करने के लिए बनाया गया था, ताकि सोशल इंस्टीट्यूशंस फंक्शनिंग कर सके कंटिन्यूअसली। यूं तो नहीं है ना कि एक जने के लिए पर्टिकुलरली लॉ बना दिया गया, ऐसा कुछ नहीं, ऐसा नहीं होता। लेकिन ethical, ethical and moral standards can be, uh, different and independent of every person, right. अब उसके अलावा दूसरा है आपका, कभी-कभी क्या होता है कि हमको बेसिकली लॉ को ओबे करने के लिए ना कभी-कभी ETHICS और मोरालिटी के खिलाफ भी जाना पड़ता है। वही अभी हम बात कर रहे थे, जैसे डॉक्टर को ऑब्लिगेशन रहता है, है ना, पब्लिक सर्वेंट्स को ऑब्लिगेशन रहता है, फिलोसोफर्स, ये सब, तो ये सब चीजें आपको यहाँ पर समझने की जरूरत। अब देखो सिमिलैरिटीज देख लो ETHICS एंड लॉ में। सबसे पहले तो ये स्टैंडर्ड्स होते हैं, है ना, मिनिमम स्टैंडर्ड्स हैं, जिसको जैसे ETHICS और मॉरल वैल्यूज होती है किसी पर्टिकुलर सोसाइटी में, वो बताते हैं कि पर्टिकुलर पर्सन को इस तरीके से बिहेवियर करना चाहिए। क्या आप आज कहीं मार्केट में निकलते हैं या फिर कहीं शादी पार्टी में जाते होंगे, है ना, सोसाइटी में किसी ना किसी तरीके का इंटरेक्शन आपका होता होगा, बिल्कुल होता है ना। अब वहां पर आपको किस तरीके से बिहेवियर करना है, किस तरीके का बिहेव, अ, करना है, है ना, क्या बिहेवियर, क्या नेचर आपका होगा, तो वो डिफाइन करता है आपका एथिकल स्टैंडर्ड्स और मॉरल्स वैल्यूज। सेम उसी तरह लॉ भी करता है, है ना, कि किस तरीके से, क्योंकि अ, हर जगह तो आप जाकर के हल्ला बोल तो नहीं कर सकते ना, एनआरकी नहीं फैला सकते। तो ETHICS और लॉज आपके दोनों स्टैंडर्ड्स हैं। उसके अलावा दोनों सिस्टम्स प्रोवाइड करते हैं। सिस्टम के साथ जैसे मान लीजिए ETHICS आपको प्रोवाइड करते हैं सेट ऑफ मॉरल, मॉरल वैल्यूज, है ना, और लोगों को उसको वायलेट करने से रोकता है। लॉ क्या करता है, लॉ भी यही करता है, हर चीज तो आप वायलेट नहीं कर सकते। हम्म, गाइडलाइंस प्रोवाइड करता है ये कि क्या हमको करना चाहिए किस पर्टिकुलर सर्टेन सिचुएशन में। तो ओवरऑल हम कह सकते हैं कि Purpose of making people benefit from being members of the well regulated society. इसलिए मॉरल ETHICS और जो लॉज हम बात करते हैं ETHICS एंड लॉ को कोहेरेंस में लेकर के चलना is the right solution, right. Law को भी वायलेट ना करें, ETHICS को भी ना करें, I mean एटलीस्ट ट्राई तो करें। यस, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते तो आपकी सेहत को जो है वो आ, दिक्कत हो सकती है आगे जाके, राइट। हालाँकि हिसाब होना। एंड लॉ एंड ETHICS किस तरीके से डिफरेंस है ये मैं आपको पहले बता चुका हूं, तो आप यहां पर इसको पढ़ लेना, ठीक है। ये मैंने एक्सप्लेन कर दिया, नरेट कर चुका already, right. So yes, next lesson हम देखेंगे स्टडी ऑफ ETHICS, जिसके, जिसके अंदर हम देखेंगे, um, मेटा ETHICS क्या होता है, normative ETHICS and applied ETHICS. Very very interesting lesson and very very crucial one also, right. So मिलते हैं अगले लेसन में, जब तक के लिए stay tuned and have a nice day. अगर कोई सजेशन हो आपका तो you can, uh, pin me in the group and comment section में भी कमेंट कर सकते हो आप, ठीक है। तो मिलते हैं अगले लेसन में, जब तक के लिए stay tuned and have a nice day.